Hello students, welcome to Rahul Coaching Classes. इस वीडियो के अंदर class 11 chapter 11 conic section के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, जो कि 2022 के अंदर जो फाइनल एग्जाम्स होंगे आपके, उसके लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे ये क्वेश्चंस। आप इस वीडियो को देखिएगा और ये चैप्टर आप अच्छे से समझ पाएंगे। इसकी पार्ट फर्स्ट जो है वो मैं पहले अपलोड कर चुका हूँ और ये सेकंड पार्ट है। तो सेकंड पार्ट में कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि मैं आपको इसके अंदर बहुत इजी तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, तो समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 दिया हुआ है 11.1 का, find the equation of circle with centre 0 2 and radius 2। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि सर्किल की इक्वेशन फाइंड करनी है और सेंटर दिया हुआ है, रेडियस दिया हुआ है। तो अगर मैं बात करूं, ये एक सर्किल होता है। अच्छा, सर्किल की अगर डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन क्या होती है जो आपने पढ़ी होगी कि किसी भी फिक्स्ड पॉइंट से जो डिस्टेंस है, कलेक्शन ऑफ पॉइंट्स, जो कलेक्शन होता है पॉइंट्स का किसी एक फिक्स्ड पॉइंट से, वो क्या इक्वल होता है। तो अगर मैं यहाँ पर ये पॉइंट्स की बात करूँ तो किसी एक फिक्स्ड पॉइंट से ये क्या हर जगह डिस्टेंस क्या होगा, इक्वल होगा। इसी इक्वल डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, रेडियस। तो देखिए अगर ये रेडियस है और ये सेंटर है तो ये क्या सरकमफ्रेंस है। सरकमफ्रेंस के ऊपर कोई भी पॉइंट जो कि आप अपनी तरीके से ले सकते हैं, जैसे बुक के हिसाब से अगर चलें तो बुक में क्या लिया हुआ है, एच और के सेंटर के पॉइंट, और ये क्या दिया हुआ है आपको, रेडियस। तो इस पॉइंट को आप क्या बोल सकते हैं, एक्स और वाई, या फिर अपनी तरफ से जो भी मान सकें। लेकिन एनसीईआरटी के अंदर आप एक्स वाई लिया है यहाँ पे पॉइंट, तो एक्स वाई यहाँ पे लिया, और यहाँ पर एच के लिया है तो यहाँ पर सेंटर के पॉइंट आपने क्या लेने हैं, एच के। ए बी मान लेंगे या फिर पी क्यू मान लेंगे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बाकी एनसीईआरटी के बुक के हिसाब से चलेंगे। आपने पढ़ा है डिस्टेंस फॉर्मूला। अगर मान लीजिए मैं नॉर्मली इसको ओ मान लेता हूँ और इस पॉइंट को ए मान लेता हूँ, तो अगर ए से ओ की बात करूँ तो ये क्या एक रेडियस है। तो रेडियस अगर ए से ओ रेडियस है, ए से ओ वो किसके इक्वल है, रेडियस के इक्वल है। तो आप एक बात बताइए, आपको पता है डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है। अगर ए से ओ के बीच का डिस्टेंस निकालूं तो वो आप अच्छे से जानते हैं। तो ए से ओ के डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है, x two minus x one, जैसे आपको पता है अंडर रूट के अंदर x two minus x one का होल स्क्वायर और plus y two minus y one का होल स्क्वायर।
इक्वल्स टू में आर स्क्वायर होता है, लेकिन मैंने यहाँ पे रूट लिखा हुआ है, बाद में आप रूट हटा करके इधर स्क्वायर आ जाएगा, या फिर स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो रूट से स्क्वायर क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है। तो जैसे अगर आप इसको देखें, इसको अगर मैं एक्स वन वाई वन और इनको x to Y to let कर लूँ तो x two minus x one मतलब x minus H का होल स्क्वायर, तो आप यहाँ पे लिखेंगे x minus H का whole square plus y two minus y one मतलब y minus के का होल स्क्वायर, y minus के का होल स्क्वायर और इक्वल्स टू में r, और ये किसके अंदर है, रूट के अंदर है। तो ये जो इक्वेशन आपके सामने है, इसी को मैं अगर ऐसे और थोड़ा सॉल्व करूं, x minus H का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर इक्वल्स टू, अगर मैं स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दूं तो यहाँ पे क्या आएगा, आर स्क्वायर। इसी इक्वेशन को बोलते हैं इक्वेशन ऑफ सर्किल। यही इक्वेशन है इक्वेशन ऑफ सर्किल, जिस इस इक्वेशन के आप ऊपर आपने काम करना है। तो इक्वेशन ऑफ सर्किल आपको पता है। अच्छा, यहाँ पे पॉइंट दिए हुए हैं, क्या क्या पॉइंट है, सेंटर के पॉइंट दिए हैं 0 2 और रेडियस क्या दिया हुआ है 2। जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक सेंटर सर्किल में ड्रॉ करता हूँ, तो सेंटर के पॉइंट 0 2, जिसको आपने क्या लेट किया हुआ था एच और के, और रेडियस आपको दी हुई है 2। तो ये जो पॉइंट है वो तो एक्स वाई होते हैं, जो सरकमफ्रेंस के ऊपर पॉइंट होते हैं। तो अगर मैं इस डेटा के मुताबिक अगर मैं चलूं इक्वेशन ऑफ सर्किल निकालने का, तो आपको पता है इक्वेशन ऑफ सर्किल तो ये होती है, तो नॉर्मली आपने वैल्यू पुट करनी है। तो सेंटर के पॉइंट एच के होते हैं और जिनकी वैल्यू आपको गिवन है 0 2। तो आप इसी इक्वेशन के अंदर अगर एच की जगह 0 का होल स्क्वायर और प्लस के की जगह 2, तो y minus two का होल स्क्वायर पुट करेंगे और आर की वैल्यू क्या पुट करेंगे 2, तो 2 का स्क्वायर। तो x minus zero तो x ही होता है, तो x का स्क्वायर तो x square ही रहेगा, प्लस y minus two का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, मतलब a minus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है a square plus b square, मतलब 2 का स्क्वायर होगा तो 4 माइनस टू ए बी, तो 2 into two four into y four y, और इक्वल्स टू में 2 का स्क्वायर क्या होता है 4। अच्छा, ये 4 से 4 तो कैंसिल हो जाएगा, तो बचा क्या, खाली बचेगा x square plus y square minus four y equals to zero. तो यही आपको इक्वेशन फाइंड करनी थी इस क्वेश्चन के अंदर कि इक्वेशन ऑफ सर्किल क्या होगी, वो आपने इसमें फाइंड कर दी, क्योंकि क्वेश्चन में ही बोला था find the equation of circle with centre zero comma two और रेडियस क्या दिया हुआ था 2। तो जो सेंटर के पॉइंट होते हैं हमेशा उसको क्या मानते हैं, एच और के। तो 0 2 दिए हुए थे और रेडियस आपको दी थी 2, और हमेशा सरकमफ्रेंस पे जो पॉइंट होता है उसको एक्स वाई की फॉर्म में आप रखेंगे एनसीईआरटी के मुताबिक। तो आप इसको सॉल्व कर रहे होंगे तो आपका आंसर क्या होगा, x square plus y square minus four y equals to zero. ठीक है, देखिए क्योंकि मैं इस वीडियो के अंदर सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ही ऐड करूंगा, तो बाकी क्वेश्चंस आप खुद ट्राई करिएगा। और यहाँ पे देखिए फर्स्ट के बाद में मैं फिफ्थ क्वेश्चंस को ले रहा हूँ जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जैसे यहाँ पे दिया हुआ है सेंटर के पॉइंट है minus a comma minus b और रेडियस दिया हुआ है a square minus b square. तो अगर मैं इक्वेशन ऑफ सर्किल लिखूं तो इक्वेशन ऑफ सर्किल क्या होती है, अभी आपको बताया x माइनस एच का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर और इक्वल्स टू में क्या होती है आर स्क्वायर। ये इक्वेशन ऑफ सर्किल है। अब मेरे को ये इक्वेशन ऑफ सर्किल को ही सिंप्लीफाई करके इनके जो इन्होंने क्वेश्चन में गिवन दिया है उसी को इसके अंदर पुट करके वैल्यू को सॉल्व करके दिखाना है। तो सिंपल आपको पता है सेंटर के पॉइंट हमेशा क्या होते हैं, एच और के होते हैं। तो x माइनस एच की जगह आप क्या रखेंगे, उसकी वैल्यू क्या दिया हुआ है माइनस ए का whole square plus y minus k, k की वैल्यू क्या दी हुई है माइनस बी, तो माइनस का बी अलग से लिखना है आपने का होल स्क्वायर और इक्वल्स टू आर स्क्वायर। तो ये आर की वैल्यू है, रेडियस गिवन है ये। तो अगर आप स्क्वायर की बात करें तो देखिए a square minus b square root के अंदर ये आर की वैल्यू है, लेकिन इसका स्क्वायर हो रहा है तो स्क्वायर आपने लगाना पड़ेगा। लेकिन इसका फ़ायदा क्या होगा, स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाता है, आपको पता है, तो ये काटने की ज़रूरत नहीं है एग्जाम के अंदर, तो आप ऐसे ही डायरेक्टली लिख सकते हैं। अब माइनस माइनस क्या होता है प्लस, तो x प्लस ए का whole square plus y minus minus क्या हो जाएगा प्लस, तो y प्लस बी का होल स्क्वायर इक्वल्स टू में a square minus b square, क्योंकि स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाता है तो आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं है। अब आप देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर लग रहा है यहाँ पे, तो फॉर्मूला पुट करना पड़ेगा। तो ए प्लस बी या ए माइनस बी जो भी है, यहाँ पे प्लस था सॉरी, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square, तो बी की वैल्यू तो ए है, प्लस टू ए बी, तो two into A into B, या ए एक्स लिखिए एक्स से लिखिए, बात एक ही है। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर फिर से लग रहा है A square plus B square plus two A B, तो टू बी वाई लिखिए या वाई बी लिखिए, बात एक ही है, equals to A square minus B square. अब आपको दिख रहा होगा ए स्क्वायर से ये ए स्क्वायर क्या हो रहा है, कैंसिल हो रहा है। तो अगर मैं इसको आगे सॉल्व करूं, एक्स स्क्वायर प्लस ये वाई स्क्वायर को थोड़ा पहले लिख देते हैं, प्लस टू एक्स ए ना लिख करके ए एक्स लिख देता हूँ, और प्लस टू बी वाई, अच्छा ये बी स्क्वायर माइनस का है, इधर आके किसमें हो जाएगा, प्लस का, क्योंकि इक्वल टू के इधर आके साइन चेंज होता है। तो B square plus B square क्या हो जाएगा, प्लस का टू बी स्क्वायर, और इक्वल्स टू में क्या है, जीरो। तो बाकी आप इस इक्वेशन को और सॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो जहां तक सिंप्लीफाई होती है आपने वहां तक सिंप्लीफाई करके उसको छोड़ देना है आंसर को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 14, find the equation of circle with centre two comma two and passes through the point four comma five. तो अगर मैं एक सर्किल ड्रॉ करूं तो उसके सेंटर दिए हुए हैं आपको पॉइंट टू कॉमा टू, और जो कि पास कर रहा है किसी पॉइंट से पास कर रहा है, मान लेते हैं यहाँ पे एक पॉइंट है फोर कॉमा फाइव, उससे पास कर रहा है, और इसके बीच में हमेशा क्या होती है, रेडियस। भाई ये जो डिस्टेंस होता है सेंटर से सरकमफ्रेंस तक का, उसको क्या बोलते हैं, रेडियस। तो आप एक चीज बताइए, अगर मैं इसको लेट कर लूँ ए और इसको लेट कर लूँ बी, आपको इक्वेशन ऑफ सर्किल फाइंड करनी है, और इक्वेशन ऑफ सर्किल के लिए आपको क्या क्या चाहिए होता है, एक्स माइनस एच का whole square plus Y minus K का होल स्क्वायर इक्वल्स टू में आर स्क्वायर। तो आपको चाहिए होती है तीन चीजें, एक एच की वैल्यू, एक के की वैल्यू और एक आर की वैल्यू। तो यार एच और के तो मुझे पता है, एच की वैल्यू 2 है और के की वैल्यू क्या है, 2, लेकिन रेडियस की वैल्यू पता है क्या, नहीं। तो रेडियस नहीं पता तो रेडियस निकालनी पड़ेगी। तो आपको पता है रेडियस कैसे निकाल सकते हैं, ये डिस्टेंस ही तो है। तो डिस्टेंस फॉर्मूला तो आपने 10th क्लास में पढ़ा हुआ है। अगर ए से बी का डिस्टेंस फाइंड करना हो और उसके दोनों हमें कोऑर्डिनेट्स पता हो दोनों तरफ के, तो आसानी से निकाल सकते हैं। तो पहले रेडियस निकाल लेते हैं, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square equals to R square होता है, तो आपको पता है अच्छे से। तो डिस्टेंस फॉर्मूला अगर आप यूज करें ए बी के बीच में, उसी को हम क्या बोलेंगे, रेडियस। तो वो क्या होगा, अंडर रूट के अंदर फोर माइनस टू का होल स्क्वायर plus five minus two का होल स्क्वायर। अच्छा, इसको आप थोड़ा सॉल्व करें तो फोर माइनस टू क्या होता है, टू, टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर, प्लस फाइव माइनस टू क्या होता है, थ्री, तो थ्री का स्क्वायर क्या होगा, नाइन। तो फोर प्लस नाइन रूट का थर्टीन आ जाएगा, मतलब रेडियस जो है आपका वो कितना है, रूट थर्टीन। तो आपको तीन चीज़ें ही चाहिए थी किसी भी इक्वेशन को बताने के लिए सर्किल की, एच, के और आर, क्योंकि इक्वेशन हमेशा एक्स और वाई की फॉर्म में बताई जाती है। तो इक्वेशन ऑफ सर्किल अगर आप बताएंगे तो देखिए सिंपल, तो सर्किल की इक्वेशन क्या होगी, x माइनस एच, एच की वैल्यू आपको गिवन है कितनी, टू, तो x माइनस टू का whole square plus y minus k, k की वैल्यू क्या है टू, तो y minus के सॉरी टू का whole square equals to R square. तो आर की वैल्यू अगर रूट थर्टीन है तो आर स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, इधर भी स्क्वायरिंग करेंगे तो स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो थर्टीन रह जाएगा यहाँ पे। तो, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर यहाँ पे लगा दें, x square plus B square मतलब टू का स्क्वायर क्या होता है four minus two A B, तो two into A into B, तो टू टू जा फोर और into x plus A minus B का होल स्क्वायर फिर से लगाएंगे, ए स्क्वायर मतलब वाई स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर फोर और माइनस टू टू जा four into five, two to जा four y sorry equals to में थर्टीन तो यहाँ पे ऐसे रहेगा। अब नॉर्मली आपने सॉल्व करके इसको लिखना है सिर्फ। तो देखिए एक्स स्क्वायर यहाँ पे ऐसे रहने दिया, प्लस का वाई स्क्वायर पहले लिख लिया, अच्छा माइनस फोर एक्स ऐसे रहने दिया और माइनस का फोर वाई ऐसे लिख लिया। अब ये प्लस फोर और प्लस फोर क्या होता है, प्लस एट, और ये थर्टीन प्लस का इक्वल टू का इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा। तो एट माइनस थर्टीन क्या होगा, एट माइनस थर्टीन माइनस का फाइव, और इक्वल्स टू में कुछ नहीं बचा तो जीरो। तो यही क्या हो गया आपकी इक्वेशन ऑफ सर्किल। ठीक है, देखिए एक्सरसाइज 11.2 का क्वेश्चन नंबर 1, यहाँ पे बोला find the coordinates of the focus, axis of parabola, equation of directrix and length of latus rectum. ये हमें चीजें फाइंड करनी है। अच्छा, यहाँ पे इन्होंने y square equals to twelve x ये इक्वेशन ऑफ पैराबोला दी हुई है, तो आप कैसे फाइंड करें, तो देखिए समझिएगा। आपको पता है कि पैराबोला चार तरीके के होते हैं। जैसे मान लीजिए अगर मैं ग्राफ ड्रॉ करूं तो एक पैराबोला तो होता है ये राइट साइड में, एक पैराबोला होता है लेफ्ट साइड में, एक पैराबोला होता है वर्टिकल ऊपर की तरफ के, और एक होता है नीचे की तरफ का। तो ये चार तरीके के पैराबोला होते हैं। अब चारों में डिफरेंस क्या है और चारों की इक्वेशन क्या है, देखिए। ये जो पैराबोला है जो राइट साइड की तरफ को है, ये कौन सी एक्सिस के ऊपर बन रहा है, एक्स एक्सिस, और हमेशा ये क्या होती है, वाई एक्सिस। जब एक्स एक्सिस के ऊपर बन रहा है तो इसकी इक्वेशन जो जनरल इक्वेशन होती है वो होती है y square equals to four a x. अब ये जो लास्ट में एक्स लिखा हुआ है ना, इस एक्स को देख करके ही हम बताते हैं कि एक्सिस कौन सी है। तो ये एक्स एक्सिस के ऊपर बना हुआ है, तो ये एक्स को देख करके बताया हमने कि इस इक्वेशन, ये जो इक्वेशन है वो इस पैराबोला की है। अब अभी भी ये वाला जो पैराबोला है वो एक्स एक्सिस पे बन रहा है ना, तो इक्वेशन सेम ही होगी, y square equals to four a x. But difference क्या होगा, ये जो पैराबोला था ये वाला, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे है क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव सारी वैल्यू होती हैं, और ये पैराबोला जो है वो निगेटिव एक्स एक्सिस पे है, तो इसलिए यहाँ पे क्या साइन आएगा, माइनस का, मतलब निगेटिव साइन। इसी तरह से ये वाई एक्सिस के ऊपर बना हुआ है पैराबोला ऊपर, और ये बना हुआ है नीचे की तरफ। तो अगर ऊपर की तरफ है, वाई एक्सिस पे है, तो इसकी इक्वेशन जो होगी वो होगी x square equals to four a y, क्योंकि ये वाई को देख करके हम बता सकते हैं कि एक्सिस कौन सी होगी। तो वाई एक्सिस तो ये है, तो वाई एक्सिस पे है ये। अच्छा, इसी तरह से अगर ये नीचे की तरफ मैं देखूं तो इसकी इक्वेशन क्या होगी, x square equals to four a y, but ये किसका होगा, निगेटिव का, क्योंकि नीचे की तरफ आ रहे हैं ना, तो यहाँ पे वाई की वैल्यू निगेटिव होती है, तो ऐसे आप याद कर सकते हो। यहाँ पे पॉजिटिव होती है इसलिए पॉजिटिव है। तो ये चार हैं। तो अगर हम अपने वाले पैराबोला की बात करें तो आप एक चीज देखिए, वाई स्क्वायर यहाँ पे दिया हुआ है, तो वाई स्क्वायर तो या तो इस वाली इक्वेशन में, इस वाले पैराबोला में है, या फिर इस वाले पैराबोला में। पॉजिटिव है और एक्स से हम बता सकते हैं यहाँ पे कि एक्सिस कौन सा है, तो एक्स एक्सिस तो ये और यहाँ पे, तो इसका मतलब या तो पैराबोला ये वाला है या फिर ये वाला है। अच्छा, पॉजिटिव है, इसका मतलब पक्का हमारा पैराबोला कौन सा है, यही वाला है, मतलब फर्स्ट वाला। तो इस पैराबोला को देख करके आप आंसर निकाल सकते हैं आराम से। देखिए इसका मतलब पैराबोला हमारा ये वाला है, तो बना लेते हैं एक बार। तो अगर मैं पैराबोला यहाँ पे एक बना दूं छोटा सा, तो राइट साइड में पैराबोला है अपना, तो ये मैंने एक पैराबोला बना दिया, ठीक है। तो इसकी इक्वेशन क्या होती है, जो जनरल इक्वेशन होती है वो होती है y square equals to four a x. अब इसके बीच में एक फोकस होता है, पॉइंट फोकस। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई, फोकस से ये जो वर्टेक्स है, ये जो सेंटर है, यहां तक का जो डिस्टेंस होता है, इस डिस्टेंस को बोलते हैं ए। क्या बोलते हैं, ए।
तो ये ए है, अब ए कैसे पता चले आपको, तो देखिए उसको निकालने का तरीका क्या है। हम इन दोनों इक्वेशंस को पहले क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। तो कंपैरिजन कैसे करते हैं, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर, अच्छा यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे भी एक्स है, तो अगर दोनों को कंपेयर करें तो ये जो 12 है वो फोर ए से कंपेयर करें तो 12 इक्वल्स टू फोर ए या फिर फोर ए इक्वल्स टू ट्वेल्व, कैसे भी लिख सकते हैं। तो ए की वैल्यू क्या होगी, ट्वेल्व अपॉन फोर, और फोर से इसको काट करूंगा, काटूंगा तो ए की वैल्यू कितनी होगी, तीन। मतलब जो ए है उसकी वैल्यू आपको पता चलेगी भाई ये जो डिस्टेंस है ना वो थ्री है यहाँ से यहाँ तक। अच्छा, आपको फाइंड क्या क्या करना था इस क्वेश्चन के अंदर, तो देखिए सबसे पहले आपने फाइंड करना है कोऑर्डिनेट्स ऑफ द फोकस। तो फोकस के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं, देखिए आप, अगर मैं लिखूं फोकस के कोऑर्डिनेट, तो फोकस के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, यहाँ पे जो पॉइंट होता है वो हमेशा इस डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करता है, तो ए कोमा जीरो ही तो होगा जो डिस्टेंस है, क्योंकि आपकी राइट की तरफ जो डिस्टेंस है ए, और इस पॉइंट को ही हम वही डिस्टेंस का पॉइंट मानते हैं, तो ए कोमा जीरो, क्योंकि वाई की वैल्यू तो जीरो होगी इस पॉइंट पे। तो अगर फोकस के पॉइंट लिखोगे तो वो क्या होगा, ए कोमा जीरो। अब ए की वैल्यू तो आपको पता है थ्री है, तो आप इसको ऐसे बोल सकते हो थ्री कोमा जीरो फोकस का पॉइंट। सेकंड उसने पूछा एक्सिस ऑफ पैराबोला, पैराबोला की एक्सिस कौन सी है, एक्सिस ऑफ पैराबोला। तो पैराबोला की एक्सिस कौन सी है, तो आप सिर्फ इस लास्ट जो हमारा वेरिएबल दिया हुआ है इसको देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है एक्स, इसी से पता चलता है हमारी एक्सिस कौन सी है। एक्स है, इसका मतलब एक्सिस कौन सी है पैराबोला की, ये एक्स एक्सिस, इसी को तो एक्स एक्सिस बोलते हैं, एक्स एक्सिस। तो इसका मतलब एक्सिस कौन सी है हमारी, एक्स एक्सिस। अच्छा, उसने बोला इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स। अब ये डायरेक्ट्रिक्स क्या होता है, जितना डिस्टेंस इस पॉइंट से, सेंटर से, ओरिजिन से राइट की तरफ है, ए डिस्टेंस है ना, तो उतना ही डिस्टेंस निगेटिव में आप ले लो, इधर ए ही डिस्टेंस आप इधर की तरफ ले लो, सेम डिस्टेंस। तो अगर मैं यहाँ पे एक पॉइंट रखूं सेम डिस्टेंस पे, क्योंकि इधर का डिस्टेंस थ्री था, ए की वैल्यू थ्री थी, तो ये भी कितना होगा, थ्री पे ही होगा, लेकिन ये निगेटिव थ्री है ना, इस पॉइंट पे जो लाइन ड्रॉ होती है इसी लाइन को हम क्या बोलेंगे, डायरेक्ट्रिक्स। क्या बोलते हैं, डायरेक्ट्रिक्स।
और इसकी वैल्यू क्या होगी आपको पता है, ए की वैल्यू यहाँ पे जो है भाई, इधर डिस्टेंस जो होता है राइट साइड में पॉजिटिव होता है और इधर डिस्टेंस जो होगा वो क्या होगा, निगेटिव। अगर आप यहाँ पे लेंगे तो माइनस का थ्री आएगा। तो आप डायरेक्टली बोल सकते हैं डायरेक्ट्रिक्स की जो इक्वेशन होगी वो होगी x equals to minus three, क्योंकि x की वैल्यू माइनस थ्री पे ही तो आ रही है भाई, एक्स एक्सिस पे माइनस थ्री पे ही तो ये लाइन जो है ड्रॉ हो रही है, तो इसलिए आप बोलेंगे इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स जो है, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स वो क्या होगी, x equals to minus three. उसके बाद में लास्ट उसने पूछा लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। अगर लेटस रेक्टम की लेंथ पूछा है तो सिंपल उसका फॉर्मूला होता है four into A, four into A. तो देखिए फोर इंटू ए की वैल्यू कितनी है, अभी निकाली आपने थ्री, तो फोर थ्री जो क्या हो जाएगा ट्वेल्व। तो लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या होगी ट्वेल्व पैराबोला के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। देखिए इसी तरह से सेम ये क्वेश्चन है, x square equals to minus sixteen y. तो आप इस क्वेश्चन को देख रहे हैं, अगर मैं इसका पैराबोला बनाऊं तो आपको कैसे बनाना पड़ेगा। सबसे पहले आपने ध्यान देना है वाई, कौन सी एक्सिस है, वाई। तो अगर मैं नॉर्मली यहाँ पे ड्रॉ करूं तो आपको दिख रहा होगा वाई एक्सिस है, इसका मतलब वाई एक्सिस तो ये वाली है वर्टिकल एक्सिस, ठीक है भाई, मतलब इस पे ड्रॉ होगा। अब ऊपर होगा या नीचे होगा वो देखने के लिए आपको साइन देखना पड़ेगा। तो माइनस साइन है, इसका मतलब पक्का वो नीचे की तरफ ड्रॉ हो रहा है। कहाँ पे हो रहा है, नीचे की तरफ, क्योंकि वाई एक्सिस पे नीचे की तरफ जो पॉइंट होते हैं वो सारे क्या होते हैं, निगेटिव होते हैं। अच्छा, इसका मतलब नीचे की तरफ ये ड्रॉ हो रहा है, तो जो नीचे की तरफ को वाई एक्सिस पे जो पैराबोला ड्रॉ होता है उसकी जनरल इक्वेशन क्या होती है, तो वो होती है x square equals to minus का फोर ए वाई, ये इक्वेशन होती है जनरल। अगर मैं इन दोनों को कंपेयर करूं तो ए की वैल्यू निकाल सकता हूं, तो माइनस से माइनस कट जाएगा, वाई से वाई कट जाएगा, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, या कंपेयर करें तो सिक्सटीन किसके इक्वल आएगा, फोर ए के। तो आप लिख सकते हैं four a equals to sixteen, तो ए की वैल्यू क्या होगी सिक्सटीन अपॉन फोर, तो फोर फोर जा क्या होता है सिक्सटीन, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई फोर। अच्छा, ए की वैल्यू पता चल गई फोर। ए का मतलब क्या होता है, डिस्टेंस जो कि ओरिजिन से होता है उस पैराबोला के फोकस तक। मान लीजिए फोकस यहाँ पे है, अगर फोकस का पॉइंट यहाँ पे है तो सेंटर से फोकस तक का डिस्टेंस ही फोर है। इसके जो हमेशा कोऑर्डिनेट होते हैं वो क्या होंगे, वाई एक्सिस पे तो माइनस फोर है और एक्स एक्सिस वाला कोऑर्डिनेट इस पे क्या होगा जीरो। इसका मतलब जीरो कोमा माइनस फोर।
इसका ये पॉइंट होगा। ये कितनी दूरी पे है, निगेटिव के 4, मतलब वैसे तो 4 होती है डिस्टेंस तो हमेशा पॉजिटिव होता है, लेकिन नीचे निगेटिव का 4 आ रहा है इस पॉइंट पे, और सेम ही दूरी ऊपर अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो यहाँ पे कौन सा 4 होगा, प्लस का 4 होगा। तो यहाँ से जो लाइन जो ड्रॉ होती है उसी को हम क्या बोलते हैं, डायरेक्ट्रिक्स। तो हमें डायरेक्ट्रिक्स भी पता चल गई। अब देखिए जरा, अगर मैं बात करूं मेरे को फाइंड क्या क्या करना था, तो फाइंड एक तो मेरे को क्या करना है इसके अंदर, कोऑर्डिनेट ऑफ फोकस, फोकस के कोऑर्डिनेट फाइंड करने हैं। तो कोऑर्डिनेट ऑफ फोकस, तो ठीक है फाइंड कर लेते हैं। तो फोकस के जो कोऑर्डिनेट हैं वो तो अभी मैंने निकाले जीरो कोमा माइनस फोर है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे जीरो कोमा माइनस फोर, ये कोऑर्डिनेट ऑफ फोकस है। दूसरा हमें निकालना होता है एक्सिस ऑफ पैराबोला। क्या निकालना होता है, एक्सिस ऑफ पैराबोला, कि पैराबोला की एक्सिस कौन सी है। तो वो तो आप यहाँ पे देख के बता देंगे आराम से कि लास्ट वाला जो वेरिएबल है वो क्या है, वाई है। तो आप सीधा बोलेंगे कि भैया वाई एक्सिस है। कौन सी एक्सिस है, वाई एक्सिस। उसके बाद में हमें बताना क्या होता है, उसके बाद बताना हमें equation of directrix, equation of directrix. तो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन काफी आसान, आपको पता है कि ये पॉइंट फोकस से जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में जो पॉइंट होता है, जिससे जो लाइन पास होती है उसी लाइन को डायरेक्ट्रिक्स बोलते हैं। इस पॉइंट की अगर बात करूं, अगर इधर माइनस फोर है तो इधर क्या होगा, प्लस फोर। तो y की वैल्यू प्लस फोर होगी ना, y की वैल्यू। तो आप सीधा बोलेंगे कि y इक्वल्स टू प्लस का four, sorry y equals to plus का फोर। तो यही आपकी क्या होगी, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स होगी। क्या होगी, equation of directrix, x y equals to plus four. अच्छा, उसके बाद में लेटस रेक्टम की लेंथ पूछी है, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। ठीक है भाई, इसे ही बता देते हैं हम। तो वो क्या होती है, फोर इंटू ए। तो फोर इंटू ए की वैल्यू क्या गिवन है, फोर। तो फोर फोर से क्या हो जाएगा, सिक्सटीन। तो आपकी जो लेटस रेक्टम है उसकी लेंथ कितनी होगी, सिक्सटीन। तो ये चार चीजें पूछी थी क्वेश्चन के अंदर, ये हमने बता दी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए 11.3 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, find the coordinate of the foci, the vertices, the length of major axis, minor axis, eccentricity and the length of latus rectum of the ellipse. ये फाइंड करना है आपने सारी चीजें। फोकस या फोकाई का मतलब सेम ही होता है। फोकस का मतलब एक फोकस, और अगर ज्यादा फोकस है एक से तो उसको फोकाई बोल देते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं भाई इलिप्स क्या होता है। तो आपने देखा होगा, देखा क्या होगा मैं बता देता हूँ। दो तरीके की इलिप्स होती हैं जो आपके कोर्स में है। वैसे तो इलिप्स कई तरीके की होती हैं, या तो हॉरिजॉन्टल इलिप्स होगी, या फिर आपकी होगी वर्टिकल इलिप्स, वर्टिकल। तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। अब इसके अंदर क्या डिफरेंस होता है दोनों का? जो इक्वेशन ऑफ इलिप्स हॉरिजॉन्टल होती है वो होती है x square upon a square plus y square upon b square equals to में वन। और जो वर्टिकल इलिप्स होती है इसकी इक्वेशन क्या होती है, एक्स स्क्वायर अपॉन, अब देखिए यहाँ पे होता क्या एक्चुअल में, अगर एक्स के नीचे ए दिया हुआ है, जैसे ए स्क्वायर है ना यहाँ पे, तो समझ लीजिएगा एक्स एक्सिस तो हमेशा यही है, ये वाली कौन सी एक्सिस होती है, एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस के एक्स के नीचे अगर ए है तो समझ जाना ये वर्ड जो हॉरिजॉन्टल है इलिप्स वो दी हुई है। अगर एक्स एक्सिस के नीचे बी आ जाए, x square upon b square plus y square upon a square equals to one, मतलब ए जो वैल्यू है वो इस बार किसके नीचे है, वाई के, तो समझ जाइएगा ये वर्टिकल इलिप्स की इक्वेशन है। हमेशा ए की वैल्यू बड़ी होगी किससे, बी से। इस बात को आप दिमाग में रखिएगा। A is always greater than हमेशा किससे होगा, बी से। अब जैसे मान लीजिए <clears throat> इस इक्वेशन को अगर मैं जनरल फॉर्म में लिखूं, इसको अगर मैं नॉर्मल लिखूं, x square upon thirty six को मैं बोल सकता हूं सिक्स का स्क्वायर। इसी तरह से वाई स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन को बोल सकता हूं फोर का स्क्वायर, और इक्वल्स टू में क्या है, वन। तो आप एक बार कंपेयर करिए, यहाँ एक्स के नीचे क्या है सिक्स और यहाँ पे वाई के नीचे क्या है फोर। स्क्वायर को दो मिनट के लिए भूल जाइए। तो सिक्स और फोर में कौन सी वैल्यू बड़ी है, तो आपको पता है सिक्स बड़ा है। तो जब भी जो वैल्यू बड़ी होती है ना, सिक्स बड़ा है ना फोर से, इसका मतलब सिक्स जो है वो ए की वैल्यू है और फोर किसकी वैल्यू है, बी की, क्योंकि हमेशा ए बड़ा रहेगा बी से, हमेशा। अच्छा, ये तो हमें पता चल गया कि ये भाई ए की वैल्यू है और ये किसकी वैल्यू है, बी की। तो इस बात को आप याद रखिए, अगर x के नीचे a दिया हुआ है, x के नीचे हमेशा कभी भी a दिया हुआ है, तो वो हमेशा हॉरिजॉन्टल इलिप्स को रिप्रेजेंट करता है। कौन सा इलिप्स, हॉरिजॉन्टल इलिप्स, जैसे ये वाला है इलिप्स हॉरिजॉन्टल। अगर y, y के नीचे a दिया हुआ है, y के नीचे क्या दिया हुआ है, a, तो समझ जाइएगा वो वर्टिकल इलिप्स को रिप्रेजेंट करता है। वर्टिकल मतलब ऐसे जो हमारा खड़ा होता है वर्टिकल, और लेटा हुआ जो रहता है एक तरीके से, ये क्या होता है, हॉरिजॉन्टल। ठीक है, तो वाई एक्सिस पे जो होगा इलिप्स वो हमेशा वाई के नीचे ए आना चाहिए, और अगर वाई एक्स के नीचे ए है तो इसका मतलब क्या होगा, वो हॉरिजॉन्टल इलिप्स होगा, लेटा हुआ इलिप्स होगा। मतलब एक्स एक्सिस पे लेटा हुआ जब एक्स के नीचे ए की वैल्यू होगी। अगर वाई के नीचे ए की वैल्यू है तो समझ जाइएगा वो कौन सा इलिप्स है, वर्टिकल इलिप्स है। बस ये दो इलिप्स आपके कोर्स के अंदर है और नहीं है कोई भी। अब समझिएगा इसके अंदर आपने क्या क्या निकालना है। तो देखिए, जैसे अगर मैं बात करूं कि सबसे पहले मेरे को निकालना होता है सी। भाई ए की वैल्यू अगर आप यहां से कंपेयर करें हमेशा इक्वेशन ऑफ, अब ये तो मेरे को दिखाई दे गया कि यहाँ पे ए की वैल्यू सिक्स है और बी की वैल्यू कितनी है फोर, मतलब यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ ए इक्वल्स टू सिक्स और बी कितना है फोर। अगर ए और बी की वैल्यू मेरे को पता चल गई तो देखिए सी की वैल्यू निकालना कितना आसान है। अच्छा, ए का मतलब क्या है <clears throat> पहले ये समझ लीजिएगा। मान लीजिए ये वाले इलिप्स है, एक फोकस यहाँ पर और एक फोकस यहाँ पर, दो फोकस होते हैं इलिप्स के अंदर, एफ वन और एफ टू। ये जो पूरी लेंथ होती है यहाँ से यहाँ तक, ये मेजर एक्सिस होती है क्योंकि आपको बड़ी दिखाई दे रही होगी, और ये जो लेंथ है इसको हम क्या बोलते हैं, माइनर एक्सिस, क्योंकि ये छोटी लेंथ है तो माइनर बोल देंगे। इस फोकस के पॉइंट से ओरिजिन तक, फोकस के पॉइंट से ओरिजिन तक ये जो डिस्टेंस होता है इसको हम सी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सी। तो इधर की तरफ भी सी होगा, बस वो किस में होगा, निगेटिव में। डिस्टेंस तो हमेशा पॉजिटिव होता है। और ये जो पूरी लेंथ है यहाँ ओरिजिन से लेकर के ये पूरी यहाँ तक, मतलब यहाँ तक की जो लेंथ है ये, या फिर ये वाली लेंथ, ये इसको कहते हैं ए। क्या बोलते हैं, ए। इधर भी ए है और इधर भी ए। ये राइट साइड में है पॉजिटिव की तरफ, ये निगेटिव की तरफ है, ठीक है। <clears throat> इसी तरह से ये जो लेंथ है इसको हम क्या बोलेंगे, बी, यहां से यहां तक, तो नीचे भी बी होगा, यहां से यहां तक बी। अच्छा, तो सी अगर आपको निकालना है तो उसका सिंपल सा फॉर्मूला होता है, ए स्क्वायर हमेशा इक्वल होता है B square plus C square के। तो अगर ए स्क्वायर की बात करूं तो ए की वैल्यू हमारी सिक्स है तो सिक्स का स्क्वायर कितना होता है, थर्टी सिक्स। बी की वैल्यू फोर है तो फोर का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटीन, और सी स्क्वायर यहाँ पे ऐसे रहेगा, सिक्सटीन इधर आके माइनस हो जाएगा थर्टी सिक्स में से तो ट्वेंटी बचेगा। तो C square equals to twenty, तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, रूट में ट्वेंटी।
अच्छा, सी की वैल्यू रूट में ट्वेंटी आपको पता चल गई, ठीक है। अब ए भी पता है आपको सिक्स, बी भी पता है फोर, और सी कितना है रूट ट्वेंटी। अब आपको चीज़ें जो फाइंड करनी है उस पर फोकस करते हैं थोड़ा सा। सबसे पहले बोला है उन्होंने कि फोकस के कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने हैं। किसके कोऑर्डिनेट्स? फोकस के। तो आप कैसे फाइंड कर सकते हैं फोकस के कोऑर्डिनेट? तो देखिए, जैसे ये फोकस दिया हुआ है ये वाला, तो इस ओरिजिन से कितने डिस्टेंस पर है? सी डिस्टेंस पर है। तो इसका जो कोऑर्डिनेट, अगर आप मैं दूसरा पेन लूँ तो इसका जो कोऑर्डिनेट ये होगा, इसको मैं यही तो बोलूँगा सी कोमा ज़ीरो, इस वाले पॉइंट को। इसी तरह से इस वाले फोकस के पॉइंट को मैं क्या बोलूँगा, माइनस सी कोमा ज़ीरो। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको निकालनी थी क्वेश्चन के अंदर, उसने बोला है कि भैया फोकस के पॉइंट बताओ, फोकस के। तो आप सीधा बोलोगे एक तो होगा सी कोमा ज़ीरो और एक होगा माइनस सी कोमा ज़ीरो। अच्छा, सी की वैल्यू तो आपने निकाल ली, ट्वेंटी रूट के अंदर है, और इसको भी मैं अगर बोलना चाहूँ रूट ट्वेंटी, चलो ऐसे रहने देते हैं, वैसे टू रूट फाइव भी बोल सकते हैं इसको, फाइव फोर ट्वेंटी होता है, तो टू रूट फाइव भी बोल सकता हूँ मैं इसको, उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो एक तो मैं बोल सकता हूँ two root five comma zero और एक बोल सकता हूँ minus two root five comma zero. लेकिन मैं इनको एक साथ भी तो बोल सकता हूँ। अगर मैं इनको ऐसे बोलना चाहूँ कि plus minus two root five comma zero, तो कोई दिक्कत थोड़ी ना है भाई, मैं ऐसे, ऐसे भी तो बोल सकता हूँ plus minus two root five comma zero. तो पहला तो कोऑर्डिनेट आपको बताना था फोकस का, जो कि मैंने बता दिया, ठीक है। उसके बाद में देखिए, इसके बाद आपने फाइंड करना है वर्टिसेस। तो वर्टिसेस फाइंड करनी है। वर्टिसेस का मतलब होता है सिंपल सा plus minus a comma zero. अब ये प्लस माइनस ए क्यों है समझिएगा। देखिए, जो हमारी एक्सिस होती है ना, एक्स एक्सिस, मेजर एक्सिस जो होती है, तो जैसे आपको ये दिखाई दे रही है मेजर एक्सिस, और इसके जो एंड पॉइंट होते हैं, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, दूसरे कलर से दिखाता हूँ, ये वाला पॉइंट और ये पॉइंट, ये पॉइंट्स को ही बोलते हैं वर्टिसेस। अब आप एक चीज बताइए, यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है, तो इस ओरिजिन से एक्स तक का, यहाँ तक का जो डिस्टेंस है उसको हम ए बोलते हैं। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या होता है, ए। और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस भी क्या होता है, ए, लेकिन ये निगेटिव पॉइंट पे आ रहा है, मतलब निगेटिव साइड में आ रहा है। तो आप बो-, आप बोलेंगे, देखिए नॉर्मली ए की वैल्यू क्या है, सिक्स थी, तो यहाँ पे अगर मैं पॉइंट बोलूँगा तो माइनस सिक्स कोमा ज़ीरो बोलूँगा, यहाँ पे पॉइंट बोलूँगा तो सिक्स कोमा ज़ीरो बोलूँगा, क्योंकि ये पॉजिटिव साइड में है। तो मैं इन दोनों को एक साथ नहीं बोल सकता।
कि भाई plus minus six comma zero आपकी क्या होंगी, वर्टिसेस होंगी, ठीक है। इसके बाद में उसने पूछा है कि मेजर एक्सिस की लेंथ बतानी है, मेजर एक्सिस की क्या बतानी है, लेंथ। तो देखिए आपको पता है मेजर एक्सिस का मतलब क्या होता है, जो सबसे बड़ी एक्सिस है। तो यहाँ से यहाँ तक ये पूरी लेंथ बतानी है आपको, ये पूरी लेंथ। यहाँ से यहाँ तक ए होता है, यहाँ से यहाँ तक भी ए होता है, तो पूरी लेंथ टू ए नहीं हो गई। तो मेजर एक्सिस की लेंथ निकालने का सिंपल तरीका two A, two into A, A की वैल्यू कितनी है सिक्स, तो टू सिक्स क्या हो जाएगा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व आंसर हो गया। उसके बाद में आपने माइनर एक्सिस की बतानी है, माइनर एक्सिस। तो एक, एक चीज़ देखिए, यही तो माइनर एक्सिस होती है जो छोटी वाली होती है। तो यहाँ से यहाँ तक ये जो लेंथ है ये माइनर एक्सिस है ना, यहाँ से यहाँ तक बी, यहाँ से यहाँ तक भी बी, तो बी प्लस बी कितना हो जाएगा टू बी, तो टू बी कितना हो जाएगा टू इंटू बी, बी की वैल्यू क्या है फोर, फोर टू जा कितना हो जाएगा एट, तो एट आंसर आ गया। इसके बाद में उसने पूछा है इसेंट्रिसिटी। इसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला होता है सी अपॉन ए। तो सी आपको पता है क्या दिया हुआ है रूट ट्वेंटी, या फिर इसको ऐसे बोल सकते हैं टू रूट फाइव, और अपॉन ए कितना दिया हुआ है सिक्स, तो टू थ्री जा क्या होता है सिक्स, तो रूट फाइव अपॉन थ्री ये आपकी क्या हो जाएगी इसेंट्रिसिटी। उसके बाद में लास्ट आपसे पूछा है लेटस रेक्टम की लेंथ। तो लेटस रेक्टम का फॉर्मूला आप याद कर लीजिए, two B square upon A, ये फॉर्मूला होता है लेटस रेक्टम का। तो टू इंटू बी की वैल्यू फोर है तो फोर का स्क्वायर कितना होगा सिक्सटीन मल्टीप्लाई में अपॉन ए। अच्छा ए की वैल्यू क्या है सिक्स, तो अगर आप इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे टू थ्री जा सिक्स, तो sixteen upon three, sixteen upon three ये आपकी क्या हो जाएगी लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। तो ये था आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम ओरिएंटेड है, जो कि एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आएंगे आपके, तो इसको आप अच्छे से देखिएगा फिर से अगर नहीं समझ में आया तो। और अगर कुछ भी आपको प्रॉब्लम लग रही है किसी क्वेश्चन के अंदर तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को लिख सकते हैं, मैं उसका नेक्स्ट वीडियो के अंदर सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अच्छा चलते हैं एक और नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है x square upon four plus y square upon twenty five equals to one. तो सिंपल आप कैसे पता करेंगे कि ये कौन सी इलिप्स की इक्वेशन है, तो कैसे आप पता कर सकते हैं। देखिए मैंने आपको बताया था पहले भी कि हमेशा आपने इसको सबसे पहले जनरल फॉर्म में लिखना है। तो एक्स स्क्वायर अपॉन इसको मैं बोल सकता हूँ टू का स्क्वायर फोर को, इसी तरह से वाई स्क्वायर अपॉन फाइव को लिख सकता हूँ, सॉरी ट्वेंटी फाइव को लिख सकता हूँ फाइव का स्क्वायर।
अब आप एक चीज़ देखिए, यहाँ पे फाइव है और यहाँ पे क्या है टू, तो फाइव बड़ा है या टू बड़ा है? तो आपको पता है फाइव। हमेशा जो बड़ी वैल्यू होती है वो किसकी होती है, ए की, और छोटी वैल्यू किसकी होती है, बी की। इस बात को आप रट लीजिएगा दिमाग में, ठीक है। अच्छा, अगर मेरे को पता है कि भाई ए की वैल्यू फाइव है, तो जो ए की वैल्यू है वो वाई के नीचे है ना, तो मैंने अभी बताया था आपको, अगर वाई के नीचे ए आ जाए तो पक्का वो कौन से एक्सिस पे बनेगी, वाई एक्सिस पे, मतलब वर्टिकल आपकी इलिप्स बनने वाली है। तो देखिए, अगर मैं इलिप्स की बात करूं तो आपकी जो इलिप्स बनेगी इस बार वो कुछ इस तरह से बनेगी, क्योंकि इस बार बनेगी आपकी वाई एक्सिस पे, ठीक है। तो ए की, ए की वैल्यू अगर बड़ी होती है, अब ए जो है वो वाई के नीचे है, मतलब वाई के नीचे अगर ए आ रहा है तो समझ जाइए वाई एक्सिस पे आपकी इलिप्स बननी है, ठीक है भाई। अब सबसे पहला काम होता है सी की वैल्यू निकालना। तो सी की वैल्यू अगर निकालनी है तो सी, सी स्क्वायर, अगर सी की वैल्यू निकालनी है तो उसका या तो फॉर्मूला डायरेक्टली आप याद, याद कर सकते हैं या फिर मैं तरीका बता देता हूँ। ए स्क्वायर इक्वल होता है हमेशा B square plus C square के। तो यहाँ से अगर मैं डायरेक्टली वैल्यू निकालना चाहूँ तो सी की वैल्यू अंडर रूट के अंदर ऐसे ही बोल सकते हैं आप, A square minus B square. तो या तो आप इसको यूज़ करिए या आप इसको यूज़ करिए, बात एक ही है। अच्छा, ए की वैल्यू कितनी है, फाइव, तो फाइव का स्क्वायर क्या होगा, ट्वेंटी फाइव। बी की वैल्यू कितनी है, टू, टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर, और सी स्क्वायर यहाँ पे ऐसे रहेगा। ट्वेंटी फाइव माइनस फोर कितना होगा, twenty one equals to C square. तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, रूट में ट्वेंटी वन। अच्छा, सी पता चल गया तो अब तो आप कुछ भी निकाल सकते हैं। तो देखिए, जैसे मानिए <clears throat> मेरे को सबसे पहले इसमें फाइंड क्या करना था, क्वेश्चन में फाइंड करना है कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई। अब फोकस के कोऑर्डिनेट पहले मेरे को बताने हैं, तो फोकस कौन से होते हैं, देखिए इस बार फोकस जो होंगे हमेशा फोकस होते हैं मेजर एक्सिस पे, जो बड़ी वाली एक्सिस होती है। इसको एफ वन मान लीजिए और इसको एफ टू। तो हमेशा मेजर एक्सिस पे क्या होंगे, फोकस होंगे। तो फोकस के पॉइंट हमेशा क्या होते हैं, सी कोमा ज़ीरो और माइनस सी कोमा ज़ीरो, क्योंकि ओरिजिन से जो फोकस तक का डिस्टेंस होता है वो सी तो होता है, ये भी सी है और ये भी सी है डिस्टेंस, इसलिए ऊपर की तरफ सी कोमा ज़ीरो, सॉरी, इसके अंदर ज़ीरो कोमा माइनस सी और ज़ीरो कोमा प्लस सी ये आएंगे, क्योंकि वाई एक्सिस पे हो गए ना ये, तो वाई एक्सिस पे वाई एक्सिस वाली वैल्यू यहाँ पे, तो एक्स एक्सिस तो ज़ीरो रहेगा ना एक्स वाली वैल्यू तो, तो इसलिए ज़ीरो कोमा प्लस सी और ज़ीरो कोमा माइनस सी, इसको ठीक कर लीजिएगा। अच्छा, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो उसने बोला है कि भाई फोकस के पॉइंट बताओ, ठीक है बता देते हैं। जो फोकस के पॉइंट होंगे तो एक तो एफ वन होगा और एक एफ टू होगा। तो अगर एफ वन की बात करूं तो आप बोलेंगे zero comma C, F two की बात करूं तो आप बोलेंगे ज़ीरो कोमा माइनस सी। अच्छा, ज़ीरो कोमा सी की वैल्यू पुट कर देता हूँ, सी की वैल्यू अभी निकाली रूट में ट्वेंटी वन और यहाँ पे ज़ीरो कोमा माइनस का रूट ट्वेंटी वन, तो मैं क्यों ना इनको दोनों को एक साथ ही लिख दूँ, तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ ज़ीरो कोमा प्लस माइनस रूट में ट्वेंटी वन, तो बात तो एक ही है ना। तो ये हो गया आपका फोकस का पॉइंट। उसके बाद निकालते हैं वर्टिसेस। तो वर्टिसेस मैंने आपको बताया वर्टिसेस का मतलब क्या होता है। अब जैसे मान लीजिए मेजर एक्सिस के जो एंड पॉइंट होते हैं इसको वर्टिसेस बोलते हैं, ये वाला पॉइंट और एक ये वाला पॉइंट। तो हमेशा मेजर एक्सिस तो ए पे होती है ना, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस ए बताया था मैंने, और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस भी क्या होगा, ए होगा। तो अगर नीचे की तरफ आ रहे हैं तो आप बोलोगे ज़ीरो कोमा माइनस ए, अगर ऊपर की तरफ है तो आप बोलोगे ज़ीरो कोमा ए। तो हमेशा जो मेजर एक्सिस होती है वो ए को रिप्रेजेंट करती है, टू ए, जो आपको मैंने पूरा बताया था। तो अगर ये वाला डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का ए है तो ऊपर की तरफ ज़ीरो कोमा ए लेंगे और नीचे की तरफ तो निगेटिव में लेते हैं तो इसलिए ज़ीरो कोमा माइनस ए लेंगे, ठीक है। तो वर्टिसेस के पॉइंट क्या हो जाएंगे, zero comma plus minus A. Directly अगर हम लेंगे तो zero comma plus minus A, A की वैल्यू क्या गिवन है फाइव, तो वर्टिसेस के पॉइंट हो जाएंगे ज़ीरो कोमा प्लस माइनस फाइव, ठीक है। इसके बाद में आपने निकालना है लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस। तो वो सेम, ये सारी चीज़ें तो सेम ही है, आपको पता है मेजर एक्सिस की लेंथ क्या है, टू ए, तो टू इंटू ए, ए की वैल्यू कितनी है फाइव, तो फाइव टू जा कितना हो जाएगा टेन। अच्छा, अगर मैं बोलूं कि लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस क्या होगा, माइनर एक्सिस, तो आप बोलेंगे टू बी, तो टू इंटू बी, बी की वैल्यू कितनी है जो आपने निकाली थी टू, तो टू टू जा कितना हो जाएगा फोर, तो ये भी निकाल दिया। उसके बाद में हमें निकालना है एसेंट्रिसिटी। एसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, सी अपॉन ए। तो सी कितना दिया हुआ है, अभी निकाला था root twenty one, root twenty one और अपॉन में ए कितना दिया हुआ है फाइव, तो एसेंट्रिसिटी आपका कितना हो गया root twenty one upon five. और लास्ट में आपको क्या निकालना होता है, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम।
तो ये भी निकाल देते हैं। इसका फॉर्मूला क्या बताया था मैंने, two B square upon A, तो two B square upon A के अंदर वैल्यू पुट कर देंगे। टू इंटू बी की वैल्यू कितनी है, टू, टू का स्क्वायर कितना होगा फोर, अपॉन में ए की वैल्यू क्या गिवन है, फाइव, तो ये कुछ कैंसिल तो होगा नहीं, टू फोर जा एट अपॉन फाइव आपका क्या हो जाएगा, लेंथ हो जाएगी लेटस रेक्टम की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं गाइज। अच्छा, बाकी के क्वेश्चंस मैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर कर दूंगा, जो नेक्स्ट पार्ट आएगा इस वीडियो का। अच्छा, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हुई है किसी सॉल्यूशन के अंदर तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं मेरे से, तो वो चीज़ें मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर ऐड कर दूंगा, जो भी मेरे से गलती हुई होंगी या फिर आपको कुछ समझ नहीं आया होगा। आपको वीडियो कैसी लगी ये आप मेरे को कमेंट में बताइएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। यार शेयर करोगे थोड़ा सपोर्ट मिलेगा तो मैं भी थोड़े आगे क्वेश्चंस कराऊंगा आपको अच्छी तरीके से और एक्सप्लेनेशन मैं अच्छी रखूंगा अपनी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.